आज मैं आपके सामने एक और वीडियो लेके आया हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बोलना चाहता हूँ कि अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं और मेरी इस वीडियो को लाइक कर सकते हैं। आप अगर मेरी वीडियो को लाइक करेंगे तो मैं मोटिवेट रहूँगा और आपके साथ और भी बेहतर कंटेंट आपके साथ शेयर करूँगा। तो आज हम बात करेंगे एक और नई मेडिसिन के बारे में जिसका नाम है O2 suspension. O2 suspension basically बच्चों की मेडिसिन है जो बच्चे इसको यूज़ करते हैं एंड बच्चों के लिए बहुत ज़्यादा इफ़ेक्टिव मेडिसिन है। एंड बहुत से टाइम डॉक्टर्स, जो बच्चों के डॉक्टर्स होते हैं, पीडियाट्रिशियन, वो इस मेडिसिन को बच्चों को प्रिस्क्रिप्शन पर देते ही हैं because इसका जो रिज़ल्ट है वो रिज़ल्ट इसका एकदम एक्यूरेट है एंड बच्चों में बहुत अच्छा काम करता है। तो अब मैं आपको डिटेल में O2 के बारे में आज बताऊंगा। तो जो O2 suspension है, O2 suspension को मेडले फार्मास्यूटिकल कंपनी मैन्युफैक्चर करती है। मेडले फार्मास्यूटिकल कंपनी इसको बनाती है O2 suspension को। और अगर हम बात करें कि इसकी प्राइसिंग क्या है तो इसकी प्राइसिंग है सत्तावन रुपये, फिफ्टी सेवन रुपीज़ इसकी प्राइसिंग है, जो आप इजीली किसी भी मेडिकल स्टोर से परचेज़ कर सकते हैं। आपके नियर बाय मेडिकल स्टोर पर बहुत इजीली ये अवेलेबल हो जाती है। अब अगर हम बात करें इसके कॉम्पोजिशन के बारे में कि इसमें क्या ड्रग होती है जो बॉडी में काम करती है, तो इसमें दो ड्रग होती हैं। फर्स्ट वन होती है ओफ्लोक्सासिन, ओफ्लोक्सासिन आईपी होती है हंड्रेड एम जी की एम जी एंड दूसरी होती है मेट्राजोल, मेट्राजोल होती है टू हंड्रेड एम जी। ये दोनों मेडिसिन होती है और दोनों आईपी में है medicine. It means Indian pharmacopoeia के जो रूल्स एंड रेगुलेशंस होते हैं उसके बेसिस पर ही ये मेडिसिन को रेडी किया गया है। तो इसमें ओफ्लोक्सासिन होता है हंड्रेड एम जी में एंड मेट्रोनिडाजोल होता है टू हंड्रेड एम जी में। ये दोनों मेडिसिन इसमें होती हैं एंड फिफ्टी सेवन रुपीज़ इसकी प्राइसिंग होती है। अब ये मेडिसिन काम क्या करती है या इसका क्या यूज़ है उसके बारे में हम डिस्कशन कर लेते हैं। तो बेसिकली O2 suspension एक एंटीबायोटिक मेडिसिन है, जो एंटीबायोटिक मेडिसिन बच्चों के बॉडी में जाके काफ़ी टाइप के जो बैक्टीरियल इफेक्ट्स होते हैं बॉडी में एंड जो पैरासाइटल इफेक्ट होते हैं बॉडी में, ये उसमें काम करती है, ये उसको ठीक करती है। यानी काफ़ी बारी बच्चे कुछ भी खा लेते हैं या बच्चों को दस्त लग जाते हैं या बच्चों को डाइजेशन का इशू हो जाता है, तो उस केस में आप अपने बच्चे को ये दे सकते हैं। स्पेशली दस्त के कैटेगरी में या फिर इनडाइजेशन की कैटेगरी में आप इसको दे सकते हैं। तो ये जो बॉडी में उसके जो इफ़ेक्ट होता है जीवाणुओं का और बैक्टीरिया का जो इफ़ेक्ट होता है उस इफ़ेक्ट को ये ख़त्म करता है। अब इसको थोड़ा सा और डिटेल में हम डिस्कशन करें कि और डिटेल में होता क्या है। तो काफ़ी बारी क्या होता है कि बच्चों को जब दस्त लगते हैं तो वो बहुत ज़्यादा पतले दस्त लगते हैं और बहुत ज़्यादा उसमें इशू क्रिएट हो जाता है। उसका रीज़न ये होता है कि जो उनका डाइजेशन सिस्टम होता है उस डाइजेशन सिस्टम में इन्फेक्शन हो जाता है।
अब O2 क्या करता है, जब O2 body के अंदर जाता है तो ये बार बार दस्त होने, जो दस्त हो रहे होते हैं उसमें राहत प्रोवाइड करता है एंड उसको कंट्रोल करता है। एंड उसके अलावा जो पेट में ऐंठन होती है या पेट में दर्द भी होता है, ये उसमें भी काफ़ी इफेक्ट करता है। जो बॉडी में संक्रमण हो जाते हैं या जो बॉडी में बैक्टीरिया हो जाते हैं, उन बैक्टीरिया को ये बॉडी से ख़त्म कर देता है। एंड बॉडी से ख़त्म होने के बाद ऑटोमेटिकली ये दोनों प्रॉब्लम ठीक हो जाती है। लेकिन इसके साथ जब भी आप ऐसी प्रॉब्लम आपके बच्चे को आ रही है तो उस केस में बच्चे को ज़्यादा से ज़्यादा आप लिक्विड दें, बिकॉज जब दस्त लगते हैं तो दस्त लगने के टाइम पर बॉडी में बहुत ज़्यादा लिक्विड की कमी हो जाती है एंड लिक्विड की कमी होने के बाद बच्चे को बहुत ज़्यादा वीकनेस सी फील होती है। तो जब भी ये ऐसी एस आप इसको दें तो उस केस में आप बच्चे को हाइड्रेट रखें, यानी बच्चे को आप तरल पदार्थ देते रहें। अब इसके कुछ बेसिक साइड इफ़ेक्ट हैं। वैसे तो ये साइड इफ़ेक्ट पैदा क्रिएट नहीं करती है मेडिसिन, लेकिन फिर भी काफ़ी बच्चों में इसके कुछ जनरल साइड इफ़ेक्ट देख, देखने को आ सकते हैं। एंड सपोज़ जब आपने मेडिसिन अपने बच्चे को दी तो उस केस में बच्चे को उल्टी आ सकती है, लेकिन उल्टी अगर आ जाए सेम टाइम पर तो आप ये कर सकते हैं कि इसकी जो डोसेस है उसको आप जनरल रिपीट कर सकते हैं। अगर आपको ऐसा लगता है कि बच्चे ने ये मेडिसिन ली, मेडिसिन लेने के बाद बच्चे ने तुरंत उल्टी कर दी, तो उस केस में आप बच्चे को दोबारा ही दे सकते हैं। उसके अलावा पेट में भी दर्द हो सकता है मेडिसिन लेने के बाद। उसके अलावा दस्त तो लग ही सकते हैं, वो तो लग ही रहे हैं बच्चे को, एंड सिर दर्द भी हो सकता है। ये बहुत बेसिक साइड इफ़ेक्ट है एंड बेसिक साइड इफ़ेक्ट हैं तो आप इसको ईजिली ये दूर भी हो सकते हैं। एंड अब अगर हम बात करें कि अगर सपोज़ डॉक्टर ने आपको ये लिखा हुआ है और ये आपके नियर बाय मेडिकल स्टोर पर नहीं मिल रहा है तो उस केस में आप क्या करें। उस केस में इसके कुछ ऑल्टरनेट भी मार्केट में अवेलेबल होते हैं जो दूसरी कंपनी मैन्युफैक्चर करती है, लेकिन उसका जो रिज़ल्ट होता है या जो उसमें कॉम्पोजिशन होता है वो कॉम्पोजिशन सेम ही होता है। तो उस केस में कुछ एक मेडिसिन आती है, या अगर उनका मैं नाम बताऊं तो D of D S suspension आता है जुबिलेंट हेल्थ केयर का। D of D S care इससे फोर्टी एट परसेंट महंगा है, यानी अगर हम बात करें तो फोर्टी एट, अगर हम बात करें इसके ऑल्टरनेट के बारे में तो D of D S suspension आता है। D of D S suspension इससे बहुत सस्ता है। D of D S suspension की जो प्राइसिंग है वो प्राइसिंग उनतीस रुपये पचपन पैसे है। एंड सेकंड वन आता है ऑफ्लोमैक एम आता है मैक्लियोड फार्मास्यूटिकल का, वो थर्टी सिक्स रुपीज़ सेवेंटी पैसे का आता है। उसके अलावा कॉम्बिजोल प्लस ओरल सस्पेंशन आता है, वो भी आप ले सकते हैं। उसके अलावा न्यू नॉर्मेट ओरल सस्पेंशन आता है जुबिलेंट हेल्थ केयर का, आप वो भी ले सकते हैं। ये सारे इसके ऑल्टरनेट हैं, ये सारे ऑल्टरनेट जो हैं वो आपको मेडिकल स्टोर पर ले सकते हैं और मेडिकल स्टोर पर बहुत ईजीली मिल जाता है। अब इसमें कुछ आपको सलाह भी दी गई है कि सपोज़ आपके बच्चे को कोई लीवर का इशू है या कोई मेडिकल हिस्ट्री है या फिर आपके बच्चे को कोई किडनी का इशू है, तो किडनी और लीवर के इशू में आप ये कर सकते हैं कि आप एक बार डॉक्टर से कंसल्टेशन ज़रूर कर सकते हैं।
इन कंसल्टेशन अगर आप बच्चे के लिए कर लेंगे डॉक्टर से तो डॉक्टर मेडिकल हिस्ट्री के अकॉर्डिंगली आप इसमें अकॉर्डिंगली जो चेंजेस करना होगा मेडिसिन में, डॉक्टर्स मेडिसिन को चेंजेस कर सकता है। एंड अगर आपके बच्चे को मान लीजिए सर्दी है या फिर फ्लू जैसी या वायरस टाइप की कोई प्रॉब्लम हो रही है, उसके साथ साथ ये भी प्रॉब्लम हो रही है दस्त की या फिर पेट दर्द की, तो उस केस में इसको देने से बचें। उस केस में आप एक बार डिस्कशन ज़रूर कर लें डॉक्टर से, एंड डॉक्टर से डिस्कशन करने के बाद ही आप इस मेडिसिन को अपने बच्चे को दें। तो ये बहुत कारगर मेडिसिन है एंड काफ़ी लोग इसको रिकमेंड भी करते हैं और प्रिस्क्राइब भी कर सकते हैं। तो ये बेसिक रिव्यू था O2 oral oral suspension के बारे में। एंड इसमें आपको फ्लेवर मिल जाते हैं, फ्लेवर में अवेलेबल है बिकॉज जो जनरल सस्पेंशन या सिरप होता है काफ़ी बारी बच्चे उसको लेने में इशू क्रिएट करते हैं जस्ट बिकॉज ऑफ टेस्ट के कारण, एंड पीने के बाद उल्टी भी कर देते हैं। इसीलिए जो सस्पेंशन है ये डिफरेंट फ्लेवर में बनाया गया है जिससे आपका बच्चा इसको ईजिली कंज्यूम कर सके। तो ये बेसिक रिव्यू था O2m Oral Suspension के बारे में। तो अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो आप इसे लाइक कर सकते हैं एंड मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। Thank you.